दोस्तों, जब हम Share Market में इन्वेस्टिंग की बात कर रहे हैं, stocks की बात कर रहे हैं, तो देखिए कुछ stocks तो ऐसे होते हैं जिस पे हमें ऑलमोस्ट सर्टन होता है कि इन stocks में हम इन्वेस्ट करेंगे, आज नहीं तो कल 8 से 10 परसेंट की सी ए जी आर रिटर्न्स हम ऐसे stocks में लगभग कमा सकते हैं। जैसे कि जितनी भी मेजरली बड़ी कंपनीज होती हैं, H D F C bank, I C I C I bank, Reliance Industries, ऐसी कंपनीज में लगभग ये तय होता है कि आज नहीं तो कल जैसे ही मार्केट के सेंटिमेंट्स अच्छे होंगे, इन कंपनीज में एक अच्छी खासी रिटर्न्स हम लोग रेगुलर बेसिस पे कमा लेंगे। लेकिन कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं जहां पर या तो आपका पैसा सीधा डबल, ट्रिपल, चार गुना तक हो सकता है या फिर आपके पैसे सीधा 50-60% तक गिर सकते हैं। तो आज मैं ऐसी ही पांच कंपनीज के बारे में बात करने वाला हूं, उनकी रिस्क और उनकी जो जहां पर ये ग्रो कर सकती है, उन दोनों चीजों पे यहां पर मैं बात करूंगा। तो अगर आप बहुत ज़्यादा हाई रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर हैं तो ये पांच कंपनीज को ज़रूर देखिएगा, जाकर इनको रिसर्च करिएगा। और मुझे लगता है कि अगर इनकी पॉजिटिव्स प्ले आउट होते हैं तो एक अच्छी रिटर्न्स ये कंपनीज दे सकती हैं। लेकिन जो इन कंपनीज से जुड़े हुए रिस्क हैं, अगर वो चीज़ ज़्यादा यहाँ पर उभर के आती है तो इन कंपनीज में सीधा आपका जो पैसा है वो आधा हो सकता है, 10, 15, 20 परसेंट तक भी आपका जो टोटल इनकम है, जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वो रह सकती है। पहली कंपनी इसमें जो हम बात करेंगे तो दो न्यू एज कंपनीज पे बात करेंगे हम। न्यू एज कंपनीज बेसिकली दोस्तों आज के टाइम में सबसे बड़ा रिस्क जो न्यू एज कंपनीज का है कि अभी हमें पता नहीं है कि कितना प्रॉफिट ये कमा पाएंगी, कमा पाएंगी या नहीं कमा पाएंगी, पहली बात है। और दूसरी बात है कि कमा भी पाएंगी तो कितना प्रॉफिट जनरेट कर पाएंगी। तो ऐसी कंपनीज में बहुत ज़्यादा रिस्क है। इसमें सबसे जो पहली कंपनी है वो है जोमेटो। अब जोमेटो में जो सबसे पॉजिटिव बात है वो ये है कि इसका जो काम है उसमें डुओपोली है। सिर्फ इंडिया में अभी दो ही मेजर प्लेयर्स हैं जो फूड डिलीवरी का काम कर रहे हैं। दूसरा जो बेनिफिट है, अभी पेनिट्रेशन इंडिया में उतनी लेवल की नहीं हुई है, अभी भी फूड डिलीवरी का जो काम है उसमें ग्रोथ लॉन्ग टर्म में आ सकती है। और तीसरी जो पॉजिटिव बात यहाँ पर इस कंपनी को लेकर है कि अलग-अलग बिजनेसेस में ये ट्राई कर रहे हैं, जैसे कि जो इनका हाइपर प्योर का बिजनेस है वहां पर ये ट्राई कर रहे हैं, तो उसमें ये लोग रेस्टोरेंट्स को रॉ मटेरियल की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ऐसे मुझे लगता है कि ये कंपनी भी आने वाले टाइम में अगर ये जो पॉजिटिव्स हैं ये प्ले आउट होते हैं तो अच्छा ग्रोथ दिखा सकती है। लेकिन सबसे बड़ा रिस्क जो इस कंपनी को लेकर है, अगर कोई न्यू एंट्रेंट यहाँ पर आता है, ये जो अभी स्विगी और जोमेटो की डुओपोली यहाँ पर प्ले हो रही है, अगर वो उस चीज के बीच में कोई और नया प्लेयर आता है तो ये सबसे बड़ा रिस्क इस वक्त इस कंपनी के ऊपर है।
दूसरा रिस्क जो यहाँ पर आता है कि प्रॉफिट कमाना कब शुरू करेंगे और कमाते भी हैं तो कितना प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं, वो एक बहुत बड़ा रिस्क है इस कंपनी को लेकर। लेकिन अभी अच्छा खासा करेक्शन इसके प्राइस में हो चुका है। शेयर प्राइस की अगर हम बात करेंगे, पचास रुपए पे एक अच्छा खासा सपोर्ट शेयर प्राइस में यहाँ पर देखने को मिला है और काफी लंबे टाइम से ये फिफ्टी रुपीज के आसपास ट्रेड कर रहा है। और एक अच्छी बात क्या है कि ये कंपनी लगातार अपने जो लॉसेज है उसको कम करती हुई आ रही है, तो लॉसेज कम कर रही है, ये एक काफी अच्छी बात मुझे यहाँ पर इसकी लगती है। तो ये कुछ, ये एक ऐसी कंपनी लगती है मुझे, या तो यहाँ से इसका प्राइस डबल ट्रिपल तक हो सकता है आने वाले एक दो सालों में, या फिर सीधा आधा भी यहाँ पर रह सकता है। इतनी हाई रिस्क कंपनी है, आने वाले एक डेढ़ साल में रहने वाली है। दूसरी न्यू एज कंपनी जिसपे बहुत सारे लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, काफी सारे लोगों का सवाल भी आ रहा था, वो है पेटीएम। तो देखिए पेटीएम में हालाँकि बहुत ज्यादा लॉसेज इस कंपनी में है, लेकिन जो अभी पॉजिटिव चीज नजर आ रही है वो सबसे पॉजिटिव चीज क्या नजर आ रही है कि लॉसेज इनके कम हो रहे हैं और ये कंपनी अब प्रॉफिट की बात करने लगी है। आप पेटीएम से अब अगर रिचार्ज कराएँगे अपने मोबाइल का, आपको देखने को मिलेगा कि चार्जेस अब ये ले रहे हैं, मिनिमल चार्जेस ले रहे हैं, लेकिन बहुत ज्यादा प्रॉफिट इनको उस चार्जेस से होने वाला है। दूसरा क्या हो रहा है कि अब इन्होंने कैशबैक्स देने बंद कर दिए हैं। अब उतने फ्रीक्वेंटली आपको पेटीएम पे कैशबैक्स नहीं देखने को मिलते हैं, तो इसलिए जो इन्होंने कॉस्टिंग है अपनी वो धीरे-धीरे कम कर ली है। तीसरा, जो Stock Market में आने के बाद इस कंपनी को एक्सपोजर मिला, उससे इनको एडवर्टाइजमेंट कॉस्ट इनकी कम हो गई। चाहे आप जोमेटो की बात करें, पेटीएम की बात करें, इनकी जो एडवर्टाइजमेंट कॉस्ट है वो अपने आप कम हो गई, क्योंकि इतना ज़्यादा एक्सपोजर इन दोनों कंपनीज को मिला है। पॉजिटिव नेगेटिव जैसी भी मार्केटिंग होती है हमेशा किसी भी कंपनी के लिए पॉजिटिव मानी जाती है, क्योंकि कंपनी के बारे में बहुत सारे लोग जान जाते हैं। पेटीएम के बारे में तो वैसे ही ऑलरेडी बहुत सारे लोग जानते हैं। ये दो जो एक दो अच्छे पॉजिटिव चीज यहाँ पर इस कंपनी को लेकर नजर आती है। लेकिन सबसे नेगेटिव बात क्या है कि ये जो बिजनेस में है, जो पेमेंट एग्रीगेटर वाला बिजनेस है, यहाँ से इनको प्रॉफिट नहीं होने वाले। बहुत सारी अलग कंपनी, अलग-अलग कंपनीज है, गूगल पे, फोन पे, ऐसी अलग-अलग कंपनीज हैं जहां पे सेम सिमिलर काम हो रहा है, तो कंपटीशन बहुत ज्यादा है। ऐसा नहीं है कि और कोई एंट्रेंट यहाँ पर नहीं आ सकता, ऑलरेडी काफी सारी कंपनीज है जो सिमिलर काम कर रही है। तो सबसे बड़ा चैलेंज यही रहने वाला है कि ये ऐसा क्या डिफरेंट करेंगे आने वाले टाइम में जिससे ये प्रॉफिट जनरेट कर पाएँगे और उस प्रॉफिट को अपना एक्सटेंड कर पाएँगे। इसमें से एक काम है जो इन्होंने ब्रोकरेज वाला अपना काम शुरू किया हुआ है, पेटीएम मनी के नाम से जो उनका एक ब्रोकरेज सर्विस है, वहां से इनको इनकम हो सकती है। इसके अलावा इनको और धीरे-धीरे और कंपनी शुरू करनी पड़ेगी, क्योंकि कैश इनकी बैलेंस में, इनकी बुक में काफी अच्छा है। जो इन्होंने यहां से अभी मार्केट से पैसा उठाया उससे काफी अच्छा खासा कैश इनके पास आया हुआ है, तो वो काफी अच्छी बात है। तो ये पेटीएम में आने वाले टाइम में यही चीज डिपेंड करनी है कि कितना ये अपना फ्रीक्वेंटली लॉसेस को कम कर पाते हैं और साथ में ये क्या ऐसे नए बिजनेसेस में एंटर कर पाते हैं जिससे ये जो इनके पास कस्टमर बेस है उसको अपना नया सामान बेच सकते हैं, क्योंकि पेमेंट एग्रीगेटर के काम से तो इनका बिजनेस नहीं चलने वाला। मुझे लगता है कि पेटीएम ऐसी कंपनी भी हो सकती है जहां पर आपको 50% और डिस्काउंट मिले, लेकिन शेयर के प्राइस की बात करें तो 500 के लेवल्स पे हमेशा बहुत अच्छा रिटर्न कमबैक कर रहा है ये। 550 से 600 की रेंज में इस वक्त ये कंपनी अच्छा खासा मूव यहां पर दिखा रही है और पॉजिटिव्स में ये एक काफी अच्छा पॉजिटिव है कि अभी इसका शेयर भी नीचे के लेवल पे ही लेकिन स्टेबल होते हुए 500 के लेवल्स पे नजर आ रहा है। और जितनी भी न्यू एज कंपनीज है, अब एक डेढ़ साल इनको लिस्ट हुए हो गया है, तो एक स्टेबिलिटी इनके प्राइस को लेकर आ गई है, जो बहुत ज्यादा एक पॉजिटिव बात इन्वेस्टर्स के लिए है। अब इसके अलावा एक ऐसा काम है जहां पर जो आज से एक दो साल पहले तो हर कोई इस काम पे बात कर रहा था, इस सेक्टर पे बात कर रहा था, ईवी का सेक्टर। ईवी सेक्टर में देख, दोस्तों देखिए टाटा एलेक्सी, टाटा मोटर्स पे तो काफी सारे लोग बात करते हैं, लेकिन ईवी सेक्टर की दो ऐसी कंपनीज हैं जो मुझे लगता है आने वाले टाइम में अच्छी रिटर्न्स दे सकती है। इसमें सबसे पहला नाम आता है सोना बीएलडब्ल्यू का। तो ये कंपनी बेसिकली स्पेयर पार्ट्स बनाने का काम करती है, इंजन के पार्ट्स बनाने का काम करती है ईवी सेक्टर के लिए। तो ये कंपनी काफी अच्छा काम अभी कर रही है, ग्रोथ काफी अच्छी इसके बिजनेस में हो रही है, प्रॉफिट्स में अच्छी ग्रोथ है, सेल्स में काफी अच्छी ग्रोथ है इस कंपनी की, और एक कंसिस्टेंट ग्रोथ प्रॉफिट और सेल्स में इसकी पिछले पांच सालों में देखने को मिल रही है। हालांकि इसका जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो 68-69 के आसपास है, लेकिन एक अच्छी खासी गिरावट ऑलरेडी इसके प्राइस में आ चुकी है, 50% से ज्यादा की गिरावट इसके प्राइसेस में ऑलरेडी आ चुकी है। तो वो एक इन्वेस्टर्स के लिए अच्छी बात है कि ऑलरेडी एक मेजर करेक्शन इसके शेयर में आके जा चुकी है। अब जो नेगेटिव इसके लिए साबित हो सकता है, इसका जो मेजर काम है वो यूरोप और यूएस से जनरेट होता है। तो यूरोप और यूएस में जो अभी पिछले एक साल से थोड़ा सा स्लो डाउन आया है और आने वाले एक साल में भी स्लो डाउन की एक्सपेक्टेशन है, वो एक सबसे बड़ा सेटबैक इस कंपनी के लिए हो सकता है जिस पे आपको नजर रखनी है। ओवरऑल ऑर्डर बुक वगैरह आप देखेंगे, सारी चीजें अगर आप देखेंगे तो काफी अच्छी कंपनी है। पर एक तो इसका जो अभी प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो 68-69 के आसपास है, ये एक थोड़ा इसमें रिस्क रह सकता है कि शायद इसकी वैल्यूएशंस और कम हो जाए। और दूसरा जो ग्रोथ है इनकी यूरोप और यूएस से बहुत ज्यादा डिपेंडेंट है, काफी मेन जो इनका बिजनेस है वो वहीं से जनरेट होता है, तो वो एक मेजर रिस्क है। प्राइसिंग की इसकी बात करें तो 400 रुपीस के लेवल पे काफी अच्छा सपोर्ट इसका रहा है, 400 से बार-बार इसने रिवर्सल लिया है, तो 400 रुपीस एक काफी क्रूशियल लेवल इस कंपनी के शेयर के लिए रहने वाला है। इसके अलावा ईवी सेक्टर में बसेस बनाने वाली ये कंपनी, जिसने अभी रिसेंटली रिलायंस इंडस्ट्रीज के साथ एक एग्रीमेंट किया है, जहां पर ये रिलायंस के साथ मिलकर हाइड्रोजन बसेस बनाने वाली है। उसके अलावा रिसेंटली इनको और एक गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट का ऑर्डर मिला है 500 बसेस का, तो ये कंपनी भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है पिछले कुछ टाइम से। हालांकि इसका शेयर काफी नीचे चला गया था क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेकर अब जो मार्केट में एक्साइटमेंट थी वो चली गई है। तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो इसका ज्यादा है, वो एक यहां पर रिस्क है। दूसरा, एक्सपेंशन ये कंपनी कर पाती है नहीं कर पाती है, वो एक बहुत बड़ा रिस्क है, क्योंकि छोटी कंपनी है, पिछले एक साल से बात चल रही है कि ये एक्सपेंशन करने की प्लान कर रहे हैं, लेकिन इनको पैसा ही नहीं मिल पा रहा है एक्सपेंशन करने का। तो अगर ये कंपनी एक्सपेंशन कर पाती है, अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी वगैरह बढ़ा पाती है, तो एक बहुत ज्यादा पॉजिटिव इसके लिए रहने वाला है। और दूसरा जो नेगेटिव इसके लिए रहेगा वो यही रहेगा कि और कोई कॉम्पिटिशन में कंपनीज आ जाती हैं जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मैन्युफैक्चरिंग करती है। ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक मुझे ओवरऑल काफी अच्छी कंपनी लगी है। अभी इसका शेयर थोड़ा 650 के आसपास है, क्योंकि रिसेंटली बहुत सारी पॉजिटिव न्यूज आई है, लेकिन 500, 500 के आसपास जब इसका शेयर था तो हमने काफी बात की थी कि जो रा-, ज्यादा रिस्क लेने वाले इन्वेस्टर्स हैं वो इस कंपनी के शेयर के बारे में सोच सकते हैं। तो मुझे अभी भी यही लगता है कि 500 के लेवल्स पे अगर ये शेयर आता है तो एक अच्छी रिटर्न्स यहाँ पर ये शेयर दे सकता है। लेकिन इसमें आपको एक चीज यहाँ पर याद रखनी होगी इस कंपनी के बारे में कि हाई रिस्क यहाँ पर सबसे बड़ा क्या है, स्मॉल कैप कंपनी है, तो वेरिएशन बहुत ज्यादा, वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा रहेगी, वो सब चीजों का आपको यहाँ पर समझ के चलना होगा अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं। पांचवी एक स्मॉल कैप कंपनी है, पेंट सेक्टर की कंपनी। तो पेंट सेक्टर में अगर हम बात करते हैं तो लोग इन्वेस्ट करने के बारे में बात करते हैं तो एशियन पेंट्स को उठाकर उसमें इन्वेस्ट करते हैं। पेंट सेक्टर में जो सबसे बड़ा रिस्क इस वक्त है, क्यों नई कुछ कंपनीज हैं जो एंटर करने के बारे में यहाँ पर डिस्कशन चल रहा है। अगर वो कंपनीज एंटर करती है, एक ह्यूज कैपिटल के साथ एंटर करती हैं, तो पेंट सेक्टर को बहुत बड़ा यहाँ पर सेटबैक लग सकता है। जो अभी लिमिटेड वॉल्यूम्स पे इतनी सारी अलग-अलग कंपनीज काम कर रही है, उस पे इंपैक्ट आ सकता है। मैं बात कर रहा हूं इंडिगो पेंट्स की। अब पॉजिटिव बात क्या है कि अगर आप इसकी वैल्यूएशंस को इस वक्त देखेंगे, कंपेयर करेंगे और दूसरी कंपनी से, तो वैल्यूएशंस इसकी काफी कम आ चुकी है। इसके प्राइस टू अर्निंग रेशियो 40 के आसपास है और दूसरी कंपनीज का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो 60, 70, 80 के आसपास है। दूसरा, प्रॉफिट और सेल्स की ग्रोथ अच्छी रही है, प्रॉफिट में भी एक कंसिस्टेंट ग्रोथ रही है, सेल्स में भी एक कंसिस्टेंट ग्रोथ इसकी रही है। तो वो जो सेल्स और प्रॉफिट की ग्रोथ हो रही है वो काफी पॉजिटिव इस कंपनी के लिए है। तीसरी चीज क्या है कि अभी ये एक रीजनल प्लेयर है, केरला, मेजरली केरला में अभी तक ये कंपनी हुआ करती थी, अब धीरे-धीरे ये ऑल ओवर कंट्री अपना जो पैर है वो, अपना जो रीच है उसको पहुंचा रही है। तो वो भी एक काफी अच्छी बात है जो मुझे लगता है कि एक पॉजिटिवली इंपैक्ट यहां पर ये कर सकती है। चौथी जो पॉजिटिव चीज इस कंपनी की है कि अभी ये एक्सपेंशन मोड में है और 1 अप्रैल 2023 तक उम्मीद है कि इनका नया प्लांट भी ओपन हो जाएगा। तो वो भी एक काफी पॉजिटिव बात मुझे इस कंपनी की लगती है। तो मुझे लगता है कि पेंट सेक्टर में ये कंपनी अच्छा परफॉर्म कर सकती है, लेकिन उसके लिए जो paint sector as a whole है वहां पर अच्छा होना चाहिए। लेकिन मुझे लगता है कि पेंट सेक्टर से ज्यादा अच्छी ग्रोथ ये कंपनी अभी भी यहाँ पर दिखा सकती है। तो ये दोस्तों पांच ऐसी कंपनीज हैं जो मुझे लगता है कि या तो ये Multibagger कंपनीज आने वाले टाइम में साबित होंगी या फिर ये कंपनीज 50-60% तक गिरावट दिखा देंगी। डिपेंड करेगा जो रिस्क है, जो इसके पॉजिटिव्स हैं, उनमें से कौन सा ज्यादा हावी होकर इन कंपनीज पे चलता है। अगर इनमें से किसी भी कंपनी का डिटेल रिव्यू चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा और मुझे ये भी बताइएगा कि आप में से कौन से लोग किस कंपनी में हाई रिस्क के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं। और याद रखिएगा, ये वीडियो किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट की एडवाइस नहीं है, सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए मैं अपने पर्सनल व्यूज आपसे शेयर कर रहा हूं। किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले फाइनेंशियल एडवाइजर से बात कर लें। धन्यवाद।